Hello everyone, so we have entered the very crucial months UPPCS देने वाले सभी छात्रों के लिए जो जनवरी और फरवरी का मंथ होता है। These two months are the most important and most crucial months. यही दो महीने हैं, इसमें आप क्या प्लान करते हैं, किस स्ट्रैटेजी को आप फॉलो करते हैं, प्लान को कितना इम्प्लीमेंट कर पाते हैं, किस तरीके का टाइम टेबल बनाते हैं, आपकी अप्रोच क्या रहती है एग्ज़ाम को लेकर, ये सारी चीज़ें जो आप इन दोनों मंथ में करते हैं यही आपका फ्यूचर डिसाइड करता है कि प्री क्या आपसे सिर्फ प्री क्लियर होगा, क्या आपका प्री मेंस और इंटरव्यू क्लियर होके आपको ठीक ठाक रैंक आएगा। Whatever will be the future course of action for you, ये दोनों मंथ में आप जो कुछ भी करेंगे ये डिसाइड करेगा कि आप अपने एग्ज़ाम क्लियर करने के कितने करीब हैं। सो, ये जो दोनों मंथ है इसको किस तरीके से प्रॉपर यूटिलाइज कर सकते हैं, किस तरीके से प्लान कर सकते हैं, स्ट्रैटेजाइज कर सकते हैं, क्या अभी भी प्री और मेंस दोनों के साथ में प्रेपरेशन हो सकती है, प्रैक्टिकल अप्रोच क्या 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 हो सकता है इन दोनों मंथ में, आ, इन सबको डिसाइड करने के लिए और इन सबको प्लान करने के लिए हम लेकर आए हैं Personal Mentorship Program. सो ये प्रोग्राम किन स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल होगा? सो दो स्टूडेंट्स जिन्होंने अपनी बेसिक स्टडी कर चुकी है, when I say basic studies, आपने अपनी N C E R Ts complete कर ली हैं, इसके साथ साथ अपनी बेसिक बुक्स जो होती है, स्पेक्ट्रम होती है, लक्ष्मीकांत वगैरह की बुक होती है पॉलिटी के लिए, एनवायरनमेंट का थोड़ा बहुत लेक्चर देखा होगा, जिन्होंने इकोनॉमी का थोड़ा बहुत लेक्चर देखा होगा, क्योंकि देखिए क्या क्या प्रिपेयर करना है ये तो मैंने अपने वीडियोस में बहुत ही डिटेल में सब्जेक्ट वाइज प्री के लिए, मेंस के लिए, current affairs का मटेरियल, सोर्सेज, कौन सा बुक फॉलो करना है, कौन सा वीडियोस फॉलो करना है, ये सारा कुछ every single detail is available on our channel. तो ये सब तो आपको पता है कि कहाँ से किया है। तो जितना भी मैंने बोला है, अगर आपने अपनी बेसिक स्टडी करी हुई है, आप सिलेबस को कम से कम दो या तीन बार पढ़ा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कम से कम एक या दो बार देखा है, if you are one of these students and the people, uh, जिन्होंने पढ़ाई करी है पिछले तीन चार महीने से, but currently they are like confused right now, जिन्होंने मेंस का आंसर राइटिंग नहीं किया है, uh, those students who are not able to strategize कि वो उनको आगे प्लान कैसे करना है, किस तरीके से ghatnachakra कवर होगा, उनको टाइमलाइन समझ में नहीं आ रही है, टेस्ट सीरीज के बारे में कंफ्यूजन है, because सी वीडियोस के थ्रू एक हद तक ही गाइड किया जा सकता है, because when we make videos, videos are just one way communication. तो उसमें वो सारी चीज़ें मैं बताती हूँ जो, जो एक स्टूडेंट्स को पता होनी चाहिए। उसके बाद जो भी आपके साइड की क्वेरी रहती है, ज़रूरी नहीं है कि वो क्वेरी को हम ओवर दी कमेंट हर बार डिस्कस हो सके। There are so many things, so many queries, so many questions जो कि आपको क्लैरिफ-, क्लैरिफिकेशन की आपको ज़रूरत होती है, but you have एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली नो सोर्स या फिर आपके पास में कोई भी गाइडेंस अवेलेबल नहीं है, कोई भी मेंटोर अवेलेबल नहीं है जो आपको पर्सनल लेवल पे गाइड कर सके। सो दिस इज बिकॉज ये पेड प्रोग्राम होगा, इसलिए this is going to be for those students जो कि बहुत सीरियस है इस जर्नी में, जिन्होंने अपना बेसिक कंप्लीट कर लिया है, जिन्हें लगता है कि थोड़ा बहुत तो ये एग्ज़ाम आपके लिए अचीवेबल है, जिनको ये लगता है कि थोड़ा थोड़ा एग्ज़ाम समझ में आ रहा है, प्री और मेंस का पैटर्न समझ में आ रहा है। फॉर दोज स्टूडेंट्स जो कि एटलीस्ट वो इनिशियल स्टेज है ना वो क्लियर कर चुके होंगे। एंड सेकेंडली जो स्टूडेंट बिल्कुल सीरियस होंगे कि इस साल हमको किसी भी कीमत पे प्री मेंस इंटरव्यू तीनों स्टेज को क्लियर करके रैंक हासिल करना है, ऐसे स्टूडेंट्स के लिए है ये पेड mentorship program. यहाँ पे हम आपकी हेल्प करेंगे in planning and strategizing your journey, because देखिए हर एक इंडिविजुअल जब एक टाइम टेबल दिया जाता है, ज़रूरी नहीं है कि हर एक व्यक्ति, आ, की जो जर्नी है वो दिसंबर के मंथ में भी सेम होगी, जैन में होगी, फेब में होगी। हर एक इंडिविजुअल अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग पर्सनल थिंग्स के साथ में डील करते हुए इस जर्नी में आगे बढ़ा होगा। तो इस UPPCS की जर्नी में इंडिविजुअल लेवल पे आप जहाँ पे खड़े हैं और हर एक इंडिविजुअल की अलग-अलग रिक्वायरमेंट होती है। So based on the personal requirement and based on the individual journey हम आपको हेल्प करेंगे कि किस तरीके से आप जनवरी एंड फेब्रुअरी का मंथ जो है ना वो इस तरीके से प्लान करें, इस तरीके से स्ट्रेटेजाइज करें। यहाँ पे हम लोग जब आपके लिए प्लान करते हैं तो there we will give you very very practical targets. तो जहाँ पे उ-, उन प्रैक्टिकल टारगेट्स जो कि मैनेज आप लोग से हो सकता है irrespective of which stage you are standing. अगर आपने अपनी प्री, अपने जो बेसिक वाली बुक्स आपने पढ़ ली है, थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग अगर आपको एग्जाम की है, तो यहाँ पे भी जैन और फेब के मंथ में वी विल प्लान करते समय we will provide you practical targets, जहाँ पे आपको आवरली बेसिस पे भी आपको बताया जाएगा कि किस किस पर्टिकुलर दिन पे कितना पर्टिकुलर आवर्स आपको current affairs को देना चाहिए, कितने आवर्स में आपकी कौन सी ghatnachakra कवर हो सकती है। इसके साथ साथ में आपको प्रॉपर तरीके से टाइम टेबल, अ, बना के दिया जाएगा, जहाँ पे प्री और मेंस दोनों को हम साथ में रख के मैक्सिमम तरीके से किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं in a way that will help us in achieving our main target. जो, जो टारगेट है हमारा कि प्री के साथ साथ हमें मेंस का भी ध्यान रखना है, ये दोनों हम किस तरीके से अचीव कर सकते हैं इस month of Jan and Feb में, ये आपको प्लान करके दिया जाएगा। एंड जो टाइम टेबल बनाया जाएगा वो completely, completely based on the individuals needs, because कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने जी एस वन प्रिपेयर किया है, जी एस टू किया है, बट थ्री एंड फोर को टच भी नहीं किया। कुछ लोगों ने प्री की ghatnachakra पढ़ी है, कुछ लोगों ने प्री की ghatnachakra का नाम ही नहीं सुना है, बट आप लोग को एटलीस्ट इतना पता है कि आपको UPPCS, अ, का एग्जाम आपको देना है and UPPCS is your target.
सो, ऐसे इंडिविजुअल इंसान के नीड के according we will provide you the time table with the very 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 practical targets. इसके साथ साथ में आपको टेस्ट सीरीज से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है, कौन सी टेस्ट सीरीज़ आपको लेनी चाहिए, टेस्ट सीरीज़ को कितने अच्छे से आप यूटिलाइज कर सकते हैं, चाहे आप मेंस की टेस्ट सीरीज़ की बात करें या, या आप प्री की टेस्ट सीरीज़ की बात करें, ये सारी इन्फॉर्मेशन ओवर द कॉल आपको गाइड किया जाएगा। सो इंटरेस्टेड स्टूडेंट टेलीग्राम कर सकते हैं, एट कृतिका ट्वेंटी फाइव का मेरा हैंडल है। आ, यहाँ पे आप डीएम कर सकते हैं, प्रोग्राम एंड फीस की डिटेल्स यहाँ पे दे दी जाएगी। Just Telegram us in case you are interested. आपका जो भी क्वेरी होगा यहाँ पे आपको uh, उसका प्रॉपर सोल्यूशन मिल जाएगा। So in case if you are a serious students, थोड़ी बहुत भी अगर आपकी कसर बची हुई है, गाइडेंस की आपको कहीं पे भी ज़रूरत है, तो यहाँ पे आप आइए। आपको जिस भी तरीके की गाइडेंस आपको लगी है, प्री से रिलेटेड, मेन से related, test series, time table, anything and any query which you require, जिस यहाँ पे आपको पर्सनल मेंटर की ज़रूरत पड़ेगी, so I am there for you. So you can just contact us on this. Program and fees की डिटेल आपको डीएम कर दिया जाएगा। So I look forward to speak to you. जय हिंद।